सो फ्रेंड्स, हम आपको लेके चलते हैं ऐसे जगह पर जो बचपन में सुना करते थे कि रेगिस्तान का जहाज। आप नाम से ही समझ रहे होंगे कि ऊँट, और ऊँट कहाँ पाया जाता है वो है राजस्थान में। तो हमारे साथ हैं विवेक जी जो राजस्थान से आए हैं और राजस्थान के बारे में डिटेल में ये बताएंगे कि राजस्थान में क्या है, क्यों फेमस है, क्या वहाँ की खान पान है, क्या वेशभूषा है और वहाँ की पावर की क्या डिमांड है और सोलर उसके साथ का क्या रिलेशन है। तो hello Vivek ji, how are you?
Hello sir, Ram Ram, गड़े कम्मा।
Ram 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 Ram.
जी
So बताएं राजस्थान क्या है एग्जैक्टली, जो लोग उसके बारे में जाने।
जी सर, अगर आप राजस्थान आए हैं, अगर आप भारत दर्शन करेंगे तो राजस्थान आपको आना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि राजस्थान जो है हमारी जो भारत भूमि है उसका जो है ऐतिहासिक अगर आप देखना चाहते हैं, हिस्टोरिकल अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको राजस्थान आना ही पड़ेगा।
ओके। ओके।
जैसे आपने कभी सुना होगा राजा रजवाड़े, महल, रानियाँ, ये सब जो है आपको राजस्थान से ही जो है कनेक्ट करेगा।
ओके।
तो राजस्थान में जितने भी ज़िले हैं तो हर ज़िले के अंदर आपको एक जो है फोर्ट मिलेगा और राजा महाराजाओं के द्वारा जो बनाई गई जो चीज़ें हैं आपको वो देखने को मिलेगी, जो इतने सालों पुरानी है कि जब आप उन्हें देखेंगे तो आप सोचेंगे कि ये कैसे बनाया होगा और ये किस तरीके से बना हुआ है।
ओके।
जैसे बहुत सारे जो महल किले जो हैं वो आपको जो है जैसे पहाड़ी एरिया जो है उस पर ही दिखेंगे।
अच्छा, इसीलिए जितने भी मूवी आता है जैसे पद्मावत हो गया, फिर और एक दो मूवी हम देखते हैं उसमें महल हो गया, तो ये सब इसलिए वहाँ शूट होता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल सर, क्योंकि वो नेचुरल लुक आता है, ऐसा लगता है कि हाँ ऐसा ही होता होगा जब राजा महाराजा यहाँ रहते होंगे तो ऐसा ही फील आता होगा।
अच्छा।
इसीलिए जो मूवीज वगैरह की शूटिंग होती है वो जो है महलों में ही की जाती है।
हाँ, जैसे एक सबसे पुरानी मूवी आमिर खान का था, क्या चीज तो नाम है उसका, जिसमें राजस्थान का ही सीन है, जो बहुत फेमस मूवी है वो।
सर अभी बहुत सारी मूवीज है, जैसे हम बात ही कर लें जोधा अकबर, और जैसे अभी रणवीर की और दीपिका की मूवी आई थी पद्मावती, तो ये सब जो है Jaipur के जो आमेर किला है जो सबसे ज़्यादा फेमस है और मेंटेनेंस जो है उसका सबसे ज़्यादा है, तो वो जो है इसी एरिया में जो है शूट किए जाते हैं।
जैसे कल एक हम मूवी देख रहे थे सूर्यवंशी, उसमें Jaisalmer का था और एक इंग्लिश मीडियम है जिसमें वो उदयपुर का सीन लिया गया है।
जी जी बिल्कुल सर, जो सबसे ज़्यादा जो शूटिंग होती है वो सबसे पहले है हमारा Jaipur, उसके बाद Udaipur.
ओके। ओके।
Udaipur एक्चुअली हम कह सकते हैं कि वेनिस है इंडिया का, तो वहाँ पर जो है झीलें और हेरिटेज जो है वो सबसे ज़्यादा है।
वहाँ नहाने का भी एक जगह है।
बिल्कुल सर, <laughs> नहाने का भी है, बोटिंग आप कर सकते हैं और मतलब जिसे कहते हैं प्रकृति के एकदम नज़दीक आपको वहाँ पर मिलेगा।
<laughs> वहाँ पर हम हाँ हाँ। और फिल्म स्टार की जो शादियां हुआ करता है वो भी वही होता है।
वो एक्चुअली रॉयल जिसको हम कहते हैं कि एक रॉयल वेडिंग और रॉयलनेस जो है वो उदयपुर में ही आपको मिलेगी सर।
अच्छा, चलिए प्लान करेंगे कभी आने का, ऐसे हम गए हुए हैं।
बिल्कुल
सो वहाँ पर राजस्थान की पॉपुलर सिटी जैसे कुछ आप बता सकते हैं जहाँ पर सिटी को दो टाइप में डिवाइड किया हुआ, एक रूरल एक अर्बन।
सर वैसे तो संभाग में डिवाइडेड है पूरा राजस्थान, जैसे Kota संभाग, Udaipur संभाग, Jodhpur संभाग और Jaipur संभाग। इसके अंडर ही जो है काफ़ी डिस्ट्रिक्ट जो हैं वो आती हैं। जैसे मान लीजिए अगर मैं Jaipur की बात करूं तो Jaipur एक जिला है, तो उसके अंदर काफ़ी सारी डिस्ट्रिक्ट जो है वो इंक्लूडेड है। तो राजस्थान एक संभाग में जो है वो डिवाइडेड है।
ओके। ओके। सो यहाँ पर अब हम चलते हैं कि पावर की सिचुएशन को समझते हैं। पावर की सिचुएशन वहाँ पर अभी आज के टाइम में कैसा है?
सर अगर आप बड़ी सिटी की बात करें तो पावर आपको मिलेगा 24 आवर्स, बट आज भी ऐसा एरिया है, जैसे अगर मैं मेरे डिस्ट्रिक्ट की बात करूं, मैं बूंदी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूं, तो मेरे एरिया में पॉवर कट इतना नहीं होता है। बट अगर मेरे एरिया के 100 किलोमीटर में अगर मैं जाऊंगा तो छोटे छोटे जो गांव हैं, रूरल एरियाज हैं, वहां पर इतनी ज़्यादा कटौती होती है। आप मान लीजिए 12 घंटे भी हो सकती है, 24 आवर भी हो सकती है। तो लाइट जो है वहाँ बिल्कुल भी नहीं है और वहाँ के लोग इस चीज़ से वाकई में बहुत परेशान हैं।
तो उसका मतलब आज के दिन में फरीदाबाद में सपोज हम रहते हैं, 10 मिनट के लिए लाइट चली जाती है तो एक अजीब सा बेचैनी सी होने लगती है।
जी
लैपटॉप कैसे चार्ज होगा, इंटरनेट कैसे चलेगा, मोबाइल कैसे चार्ज होगा, फिर पंखा नहीं चल रहा है, तो वहाँ के लोग कैसे रहते हैं? लाइफ तो सभी के लिए कॉमन है।
सर, एक्चुअली क्या होता है कि विदाउट लाइट आज की तारीख में हम जीवन जो है वो संभव नहीं है बड़ी सिटीज़ में। लेकिन कुछ एरियाज ऐसे हैं जहां पर लाइट आज भी नहीं है और वो मजबूर हैं वहाँ रहने को, क्योंकि उसका कोई सॉल्यूशन है नहीं और अभी तक ऐसा कोई सॉल्यूशन निकला नहीं है उनके सामने, या वो अवेयर नहीं है, उन्हें नहीं पता है। तो वो हमेशा जो है इस चीज़ के बारे में, या वो छोटे मोटे सॉल्यूशन जैसे छोटी मोटी बैटरी हुई या जैसे कि मान लीजिए रिचार्जेबल बैटरी हुई, तो उनकी लाइफ भी इतनी नहीं है और वो परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है एक्चुअली ये।
जैसे हम एक वहाँ के एक बंदे से मैं बात हो रही थी, चूरू से उनसे हमें बात हुई तो हमें वो बोले कि सर मेरे यहाँ तो लाइट है ही नहीं, हम अपने घर में लूम सोलर का 50 वाट का पैनल और बैटरी कंट्रोलर लगा के हम फ़ोन चार्ज करते हैं और कई लोग हमारे घर पर आते हैं चार्ज करने के लिए।
जी जी जी
तो उनसे जब हम पूछे कि ऐसा क्या रीजन है कि आपके घर में अभी तक बिजली नहीं गई, अपने आपके गांव में बिजली नहीं गया, ऐसा क्या रीजन है? गवर्नमेंट के साइड से चैलेंजेज है या क्या है?
सर, ये जो चैलेंजेस है वो गवर्नमेंट की साइड से ही है, क्योंकि एक्चुअली राजस्थान जो है वो इतना ज़्यादा फैला हुआ है, क्योंकि क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर आप देखें तो राजस्थान जो है वो सबसे बड़ा है। तो बहुत सारे एरिया ऐसे हैं जहाँ तक इलेक्ट्रिसिटी अभी डिस्कॉम उस पर काम कर रहा है, लेकिन वो थोड़ा प्रोसेस बहुत स्लो है, यानी आप मान के चलिए कि आने वाले 10 साल में भी वो शायद डेवलप ना हो पाएगा। तो इसके लिए क्या है कि कुछ ना कुछ सॉल्यूशन जो है ढूंढना पड़ेगा अपने को।
वहाँ के लोग मतलब कुछ ना कुछ सॉल्यूशन अपने तरीके से कर रहे हैं।
बिल्कुल। अब जैसे ऐसा है कि इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो ना टीवी है ना मोबाइल है, मोबाइल है तो वो चार्ज नहीं है, और मोबाइल है तो छोटे मोबाइल है, एंड्रॉयड नहीं है, तो वो अवेयर भी नहीं हो पाते हैं और वो बड़ी उनके पास और कोई सॉल्यूशन होता नहीं है, तो वो अंधेरे में ही रहना पसंद करते हैं।
हम्म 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 हम्म।
क्या कर सकते हैं सर?
<laughs> अच्छा, ये जान के हमें बहुत ताज्जुब हो रहा है कि लोग अभी भी अंधेरे में रहते हैं, टेक्नोलॉजी इतना आगे निकल चुकी है।
यस बिल्कुल सर, बिल्कुल
सो देश के हर कोने तक तो हम गए नहीं, आप लोग से मिल के पता चलता है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
सो यहाँ पर जहाँ पर बिजली अभी तक गई नहीं है, उनसे हम ये एक्सपेक्ट नहीं करेंगे कि वो अपने घर पर 1 किलोवाट का सोलर पैनल लगा लें, क्योंकि एक होती है सोलर की जर्नी कि पहले हम एक छोटा सोलर पैनल लेंगे, हम उससे समझेंगे, अच्छा लगेगा, फिर हम बड़ा करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
तो आज के टाइम में एक जिनके पास अभी कुछ भी सुविधा नहीं है, उनके लिए छोटा सोलर सिस्टम क्या है?
जी सर, ये तो वही वाली बात है सर कि जिसके पास कुछ नहीं है, अगर हम उसे कुछ भी दे देंगे तो वो उसके लिए तो वो बहुत कुछ है।
हम्म हम्म
तो अगर आपके पास बिल्कुल भी लाइट नहीं है तो अगर आप उसका सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं तो आप नॉर्मल, ये डिपेंड करता है कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है।
हम्म हम्म हम्म
अगर वो चाहता है कि मुझे तो मोबाइल ही चार्ज हो जाए, एक छोटी सी लाइट जल जाए, तो आप डीसी सॉल्यूशन की तरफ जा सकते हैं।
हम्म हम्म ओके।
डीसी सॉल्यूशन सर एक ऐसा सॉल्यूशन है जिसका जो है गवर्नमेंट से कोई लेना देना नहीं है, बट डीसी सॉल्यूशन पे जो है किसी तरह की सब्सिडी भी नहीं मिलती है, क्योंकि बहुत से लोगों को ये पता नहीं है कि सब्सिडी किस चीज़ पे मिलेगी।
हम्म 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 हम्म
तो डीसी सॉल्यूशन पे कोई सब्सिडी नहीं है, और डीसी सॉल्यूशन जो है वो आपका जो है मतलब जो बजट है उस बजट के अंदर जो है आपका वो सिस्टम आ जाएगा।
हम्म हम्म
जैसे कि मान लीजिए अगर आप 50 वाट का एक पैनल लेते हैं या लूम सोलर का लेते हैं, तो 50 वाट का जो लूम सोलर का पैनल है उसकी सबसे अच्छी क्वालिटी ये है सर कि वो मोनोक्रिस्टलाइन है, तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो उसको एनर्जी को जनरेट करता है और बैटरी को फुल रखता है ताकि बैकअप जो है उनको मिल जाए।
ओके। हम्म हम्म हम्म
तो आप उसमें एक 7.5 एम्पेयर की या 12 एम्पेयर की बैटरी ले सकते हैं और उसके साथ एक चार्ज कंट्रोलर ले सकते हैं ताकि बैटरी खराब ना हो, ओवर चार्ज ना हो और आपकी लाइफ बैटरी की बढ़ी रहे।
हम्म हम्म हम्म। तो जब ये सॉल्यूशन है तो इसमें उसकी खर्च लोग जानना चाहते हैं कि क्या खर्चा आता है।
जी सर, खर्चा आप ये मान के चलिए, अगर आप 50 वाट का सिस्टम लेते हैं, बैटरी और उसके साथ आप वायर लेते हैं, डीसी लाइट्स लेते हैं, तो 5-6 हज़ार 7,000 तक आपको अच्छे से अच्छा सॉल्यूशन सर मिल जाएगा।
हम्म। ओके। अब जब 7,000 की बात आती है ना, तो लोग ये जानना चाहते हैं यार 7,000 तो एक बार में हम पे कर नहीं सकते हैं, ठीक है, क्या वो EMI पर खरीद सकते हैं, जैसे कि वो अपने फोन खरीदे हुए हैं EMI पर?
ठीक है जी सर, लेकिन वो EMI पे खरीद तो सकते हैं, नो प्रॉब्लम, बट वो वैसे ही जो है अवेयर नहीं है और उनके पास, मैं जहाँ तक जानता हूँ गांव में लोगों के पास EMI card और क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड्स नहीं होते हैं और वो यूज़ भी नहीं करते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
अगर होगा तो भी वो रिस्क नहीं लेंगे क्योंकि वो अवेयर नहीं है उस चीज़ से, उन्हें नहीं पता है कि उसको यूज़ कैसे करना है।
अच्छा अच्छा, ओके।
तो उस अवेयरनेस को जो है हमें बदलना होगा और उस अवेयरनेस के बारे में उनको बताना होगा कि ऐसा नहीं है।
चलिए इसकी हम कोशिश करेंगे कि कैसे उनको विश्वास दिलाया जाए कि EMI पर खरीद सके, क्योंकि आज के टाइम में कोई भी सामान को इजी EMI पर लोग खरीदते हैं, क्योंकि वन टाइम इन्वेस्टमेंट करना थोड़ा डिफिकल्ट रहता है।
बिल्कुल। खरीद लेते हैं सर। यस
अब हम बढ़ते हैं उस एरिया में जहां पर, अब हाँ याद आया कि जिस एरिया में अभी बिजली थोड़ा बहुत है, जहां पर पॉवर कट 8 घंटे 10 घंटे की होती है, उनके घर में इन्वर्टर बैटरी तो होगा,
जी, उनके घर में सर ऑलमोस्ट 80% लोगों के घर में इन्वर्टर बैटरी आपको मिलेगा।
तो वो इन्वर्टर बैटरी को सोलर पावर से चार्ज क्यों नहीं करते हैं?
सर वो बात जो है वो अवेयरनेस की ही है, उन्हें नहीं पता है कि हमारा जो एग्जिस्टिंग इन्वर्टर है, जो हमारे घर में इन्वर्टर बैटरी लगा हुआ है, हम उसे सोलर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं या नहीं, उन्हें नहीं पता है इस चीज़ के बारे में।
हम्म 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 ओके ओके।
तो सर ये तो यूँ मान लीजिए आप कि अगर आपके पास इन्वर्टर बैटरी है तो सोलर पे स्विच होना सबसे ईजी है, क्योंकि आपका जो आपका पेमेंट होगा उसका आधा पार्ट तो आपका इन्वर्टर बैटरी का वैसे ही बच रहा है।
हम्म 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 एकदम।
बिल्कुल। तो आपको केवल आपके लोड के अकॉर्डिंग, लोड मीन्स अगर आपके घर में 12 वोल्ट का बैटरी यानी एक सिंगल बैटरी लगा हुआ है तो आप उसमें दो पैनल लगा लीजिए।
हम्म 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 हम्म
आप उसमें 12 वोल्ट के ही पैनल लगाएं क्योंकि वो 12 वोल्ट ही सपोर्ट करेगा।
हम्म हम्म
और अगर आपके घर में दो बैटरी लगी हुई है तो आप जो है लूम सोलर का शार्क पैनल भी ले सकते हैं, दो पैनल आप उसमें लगा सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो आपका जो है यूं मान के चलिए कि काफी सारा जो बिल है आपका वही कम कर देगा।
ओके, तो अब इसमें जो मतलब इन्वर्टर बैटरी जिनके पास है वो सोलर लगा सकते हैं। तो इसमें जो खर्च की बात करें तो खर्च कितना आ जाएगा?
बिल्कुल सर, बिल्कुल। तो अगर आप पैनल लगाएंगे हमारा, तो जो सिंगल बैटरी के लिए अगर आप पैनल लगाएंगे तो 30,000 के आसपास आपको पड़ेगा, और अगर आप डबल बैटरी लगा रहे हैं तो 50,000 रुपए तक आपको ये पड़ जाएगा।
हम्म ओके। ओके, ठीक है। तो इसमें 30,000 50,000 इसमें सेम चीज़ है। हम आपको बता दें कि इसमें EMI की सुविधा है, हम बार बार बोल रहे हैं EMI की सुविधा हर जगह पर लूम सोलर के वेबसाइट पर है। अब हम बात करते हैं अब बड़े सिस्टम की, कि जो जिनके घर में एसी है, कितने घरों में एसी है वहाँ पर?
ठीक है सर। सर गर्मी की अगर बात हो ही रही है तो आप जानते हैं राजस्थान में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है और सर्दी भी जो है सबसे ज़्यादा पड़ती है।
हाँ, अच्छा।
तो गर्मी जब होती है तो 50 डिग्री तो एक नॉर्मल चीज़ें जाएगा ही जाएगा। तो एसी यूँ मान के चलिए आप ऑफिसेस, घरों में एसी आपको मिलेगा ही मिलेगा, चाहे एक एसी हो, चाहे दो एसी हो, चाहे 10 एसी हो, एसी मिलेगा आपको।
हम्म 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 हम्म
तो गर्मी के हिसाब से आपको एसी जरूर मिलेंगे सर।
गर्मी के हिसाब से एसी जरूर मिलेगा। तो यहाँ पर एसी चलाने के लिए मतलब जो घर होते हैं, क्या उनको घर में जगह की भी कोई दिक्कत होती है?
बिल्कुल
जैसे फरीदाबाद में देख रहे हैं कि हर घर में ना 220 गज का प्लॉट है तो यहाँ पर क्या है कि फ्लैट वाइज बना हुआ रहता है, यहाँ पर स्पेस की दिक्कत है कि इंडिविजुअल पर्सन नहीं लगा सकते हैं सोलर।
जी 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 जी।
क्या राजस्थान में भी ऐसा कोई दिक्कत है?
सर राजस्थान में इस तरह की कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि राजस्थान में जो घर बने हुए हैं वो इंडिविजुअल हैं, यानी वो पूरा घर एक ही व्यक्ति का है।
हम्म अच्छा, ओके ओके।
जैसे मैं जिस जगह रहता हूँ तो उस जगह के पूरा जो जिला है उसमें सब व्यक्ति जो है सबका अपना पर्सनल मकान है और पर्सनल छत है।
हम्म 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 ओके।
उसमें वो फ्लैट वाला सिस्टम नहीं है।
ओके, तो वहाँ पर स्पेस का कोई दिक्कत नहीं है।
बिल्कुल सर, स्पेस का कोई दिक्कत नहीं है।
ओके, सो अब है कि स्पेस, वहाँ के घरों की साइज जनरली कितना रहता है?
सर घरों की साइज सर 1000 स्क्वायर फीट से लेके 1500-2000 स्क्वायर फीट तक आपको मिल जाएगा नॉर्मल।
सफिशिएंट जगह है, सफिशिएंट जगह है।
सफिशिएंट है, सफिशिएंट।
तो कई लोग ना सोलर इसलिए नहीं लगाते हैं कि 2000 स्क्वायर फीट, जिनका 1000 स्क्वायर फीट का जगह है, वो सोचते हैं कि इतने जगह में हमारे बच्चे खेलेंगे या हम सोलर लगा के ये फसाद पाल दें, इसलिए सोलर वो लगाना ही नहीं चाहते हैं।
नहीं सर, ऐसा बिल्कुल सर, ये तो मिथ है कि अगर सोलर को अगर हम लगा लेंगे तो हमारी छत ऑक्यूपाई हो जाएगी या अब फिर कपड़े कहाँ सुखाएंगे, क्योंकि राजस्थान में कपड़ों का आ रही है।
इसका क्या कोई सोल्यूशन है? हम्म हम्म
तो सर ऐसा है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
हम्म
कस्टमर अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकता है।
हम्म
अगर वो छत को यूज करना चाहता है तो हमारे पास जो है जीआई स्ट्रक्चर अवेलेबल है 6 से 7 फीट वाले, तो आप वो भी लगा सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और अगर आप चाहते हैं कि नहीं मुझे इतना कोई ज़रूरत नहीं है, आप एक एरिया में लगा सकते हैं, तो हमारे पास छोटी साइज वाली भी अवेलेबल है जो 3 से 5 फीट के जो है बीच में आते हैं।
हम्म मीन्स कस्टम स्ट्रक्चर के डिप के मदद से उनके स्पेस को बचाया जा सकता है।
बिल्कुल सर, बिल्कुल ये मिथ है सर, ये बिल्कुल खत्म हो जाएगा सर।
तो ये जो मिथ्स है <laughs> ये खत्म हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर कोई चैलेंजेज नहीं है उनकी। अब हम बात करते हैं जो सबसे बड़ा क्वेश्चन है वहाँ कि सोलर पर सब्सिडी मिलेगा क्या Rajasthan में, क्या है ये?
जी सर, Rajasthan में सर सोलर पे जो सब्सिडी वाली बात है तो ऑफ ग्रिड में सर कोई सब्सिडी नहीं है, सबसे पहली बात।
हम्म हम्म
ऑन ग्रिड में सर सब्सिडी है, जैसे कि आप अगर 3 किलोवाट के आसपास लेंगे, 3 किलोवाट से 5 किलोवाट, तो 40% सब्सिडी आपको मिलती है।
हम्म हम्म
उसके ऊपर अगर आप जाएंगे तो 20% आपको सब्सिडी मिलती है। तो सब्सिडी के लिए सर आपको या तो ई मित्र से अप्लाई करवाना पड़ेगा।
हम्म
Rajasthan में एक्चुअली ई मित्र चलता है, Rajasthan का जो गवर्नमेंट का पोर्टल है वो ई मित्र हैंडल करते हैं, तो आप वहां से अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आपका जो वेंडर है, जो आपके नियरेस्ट वेंडर है, तो वो उसको अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म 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 हम्म
आप खुद भी अप्लाई कर सकते हैं।
सब्सिडी मिलती है, क्लियर है, सब्सिडी मिलती है ऑन ग्रिड पर।
बिल्कुल सर मिलती है, बिल्कुल मिलती है, ऑन ग्रिड पर ही मिलती है।
हम दूसरे स्टेट के मुकाबले हम बात करते हैं, दूसरे स्टेट में जितना डिस्कॉम के पास कैपेसिटी है उससे ज़्यादा एप्लीकेशन आया हुआ है, जिसके कारण कई साल लग जाते हैं सब्सिडी वाले सोलर सिस्टम लगाने में।
बिल्कुल सर, वो वही चीज़ है
Rajasthan में भी इस टाइप की कोई चैलेंजेज आ रही है?
सर। बिल्कुल सर, एक्चुअली Rajasthan में जो सबसे ज़्यादा आवेदन आते हैं सब्सिडी के लिए वो आते हैं सोलर पंप के लिए, क्योंकि Rajasthan में जो खेती जो है वो सबसे बड़ा जो है सोर्स है।
ओके। हम्म हम्म
Rajasthan में आप जैसे मेरा एरिया ले लेता हूँ मैं, तो खेती सबसे बड़ा सोर्स है।
हम्म हम्म हम्म
तो खेती के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ऐसी जगहों पर खेत हैं जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, और इलेक्ट्रिसिटी को पहुंचाने में जितना उनका खर्चा आता है उतने में उनके सोलर सिस्टम लग जाता है, उसके आधे पैसे में।
हम्म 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 हम्म
तो किसान हैं तो वो ट्राई करते हैं, वो कोशिश करते हैं कि सब्सिडी उन्हें मिल जाए सोलर पंप्स पे।
हम्म
तो होता यह है कि गवर्नमेंट जो है अनाउंस करती है एक लिमिटेड पंप्स, जैसे मान लीजिए 1000 पंप है, 2000 पंप है, लेकिन आवेदन आते हैं 1 लाख।
हम्म हम्म
तो वो शिफ्टिंग होता रहता है। एक शिफ्ट है गवर्नमेंट, राजस्थान गवर्नमेंट का क्या है कि एक शिफ्टिंग सिस्टम है, वो पर ईयर एक लिस्ट निकालती है। अगर आपका नंबर आ जाता है तो ठीक है, वरना वो लिस्ट में लगा हुआ रहता है। तो सर सॉल्यूशन ये है कि वो एक मतलब टाइम लगता है उसमें।
ओके।
आप
देखिए, सब्सिडी में हम फ्रैंकली बोल देते हैं, कई लोग कस्टमर बात भी करते हैं कि जी आप गलत बोल रहे हैं। सब्सिडी गवर्नमेंट के साइड से मिलती है जो आने वाले टाइम में ख़त्म हो जाएगी, लेकिन जो आज की जो पॉसिबिलिटीज है कि आज जब सब्सिडी निकला तो मात्र या 1 या 2% को सब्सिडी मिलता है, 98% को नहीं मिलता है, जिसके कारण हम बोलते हैं कि सब्सिडी सर आपको नहीं मिल सकता है।
बिल्कुल
ठीक है।
बिल्कुल सर
इसके अलावा अब हम बात करते हैं वहाँ पर डिस्कॉम की। यदि हम अब हम डिस्कॉम की बात करते हैं, नेट मीटरिंग का, राजस्थान में नेट मीटरिंग का क्या प्रोसीजर है?
जी। सर राजस्थान में नेट मीटरिंग का प्रोसेस वैसे तो इजी है, बट सेम जो मैं आपको सोलर पंप के लिए कह रहा हूँ वही चीज़ नेट मीटरिंग में है। आवेदन ज़्यादा है तो गवर्नमेंट की तरफ से सर, गवर्नमेंट का काम थोड़ा सा आप जानते हैं डिले रहता है हर चीज़ में। तो अगर आप ऑन ग्रिड के लिए अप्लाई करते हैं तो अगर सब कुछ ठीक रहा, आपकी रिक्वायरमेंट्स और आपका जो आप जिस चीज़ के लिए लगा रहे हैं, आपके सारे इक्विपमेंट्स अगर वेल सही हैं तो 1 मंथ में आपको ऑन ग्रिड सिस्टम लग जाता है।
ओके।
कुछ केसेस में ऐसा होता है क्योंकि हो जाता है कभी कभी तो 2 से 3 महीने भी लग जाते हैं, लेकिन अगर किसी कस्टमर का एक्सपीरियंस खराब हुआ तो उसको 6 महीने भी लग जाते हैं।
मेरा मानना यहाँ पर यह है कि डिस्कॉम जो है ऑन ग्रिड बहुत ही सेफली प्रोडक्ट है।
Yes sir,
discom एक एक पैरामीटर को चेक करती है, और जो सोलर इंस्टॉलर या सोलर कंपनी जो घर पर सोलर लगा रहे हैं वो किसी तरीके से सोलर इंस्टॉल कर देते हैं।
बिल्कुल।
जब वेरिफिकेशन के लिए आते हैं तो कुछ ना कुछ ऐसा चीज़ निकल जाता है जो उनके गाइडलाइन में मैच नहीं करता, जिसके कारण वो होल्ड करवा देते हैं।
नहीं होता। बिल्कुल।
लेकिन वहाँ पर हम लोग बोलते हैं कि जी सर नेट मीटर 6 महीना लग गया, 1 महीना लग गया, 2 महीना लग गया।
बिल्कुल सर, बिल्कुल, वो इस वजह से होता
तो यहाँ पर डिस्कॉम की ऐसा हम नहीं बोलेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा सेफली उनके गाइडलाइन के अकॉर्डिंग लगाने की ज़रूरत है।
है। जी जी सर।
ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, लगभग लगभग हो गया है। ठीक है।
जी।
सो फ्रेंड्स, राजस्थान की पूरी जानकारी आपको मिल गया है। यदि आप राजस्थान के किसी भी एरिया से हैं तो वहाँ पर हमारे वेबसाइट www.loomsolar.com और अपने घर पर हमारे सेल्स और अपने घर पर हमारे इंजीनियर को बुलाने के लिए हमारे वेबसाइट www.loomsolar.com से इंजीनियर विजिट बुक कर सकते हैं। Thank you so much. Thank you.
नमस्कार।